हाय दोस्तों, T For channel में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में आप सीखेंगे कि आप amazon में एक नया address कैसे आप डाल सकते हैं, कैसे आप फिल करेंगे या कैसे आप उसको भरते हैं। तो चलिए, अगर आप भी चाह रहे हैं एक नया address amazon में डालना तो कैसे डालेंगे आज की वीडियो में हम सीखेंगे। तो चलिए दोस्तों, amazon एप्लीकेशन ये मेरे स्क्रीन पर है, इसको सबसे पहले हम ओपन करेंगे। दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर करिएगा। अब यहाँ पर हमारा amazon एप्लीकेशन ओपन हो गया है। अब यहाँ पर एक नया address हमें डालना है, तो उसके लिए क्या करना है उसके लिए ध्यान दीजिएगा। नीचे यहाँ पे देखिए फर्स्ट में होम का ऑप्शन है, यू मोर और यहाँ पे मेन्यू। तो ये जो मेन्यू वाला लास्ट में कॉर्नर में ऑप्शन है, मेन्यू वाला ऑप्शन में आपको क्लिक कर लेना है। जैसे दोस्तों आप मेन्यू में क्लिक करते हैं, अब फिर से यहाँ पे नीचे ध्यान देना है, यहाँ पे ऑप्शन है ऑर्डर्स का फर्स्ट में, दूसरा बाय अगेन और तीसरा अकाउंट। तो ये जो अकाउंट वाला ऑप्शन है इसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे दोस्तों आप अकाउंट में क्लिक करेंगे और इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको प्रॉपर address डालना सिखाऊंगा कि कैसे आप सही से आप address भरें जिससे कि आपका जो प्रोडक्ट है वो घर पे आसानी के साथ पहुंच सके। ओके, तो यहाँ पे जैसे अकाउंट वाला ऑप्शन में आपको आना है, अकाउंट सेटिंग लिखा हुआ है। उसके बाद नीचे यहाँ पे देखिए सेकंड नंबर में यहाँ पे योर एड्रेसेस, तो यहाँ पे योर एड्रेसेस वाले ऑप्शन में आपको क्लिक कर लेना है। जैसे ही दोस्तों आप योर एड्रेसेस में क्लिक करेंगे, आपने अगर पहले से address डाल के रखा होगा तो यहाँ पे दिखाई देगा, अगर नहीं डाल के रखा है तो यहाँ पे ऊपर में एक ऑप्शन है जहाँ पे लिखा हुआ है कि ऐड अ न्यू address, यानी कि एक नया address आपको डालने के लिए बोलेगा। तो यहाँ पे ऐड अ न्यू address का ऑप्शन में आपको क्लिक करना है। जैसे आप ऐड न्यू address में क्लिक करेंगे आपको बोलेगा कि आपका यहाँ पे इंडिया पहले से सेलेक्ट रहेगा, यहाँ पे फुल नेम में आप अपना नाम को यहाँ पे डाल दीजिए। तो चलिए हम यहाँ पे अपना नाम हम डाल लेते हैं। उसके बाद नाम डालने के बाद आप जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे सही से नाम को आप अपना फिल कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे मोबाइल नंबर है, तो अगर आपको ये मोबाइल नंबर ठीक है तो इसको रहने देंगे। तो चलिए इसमें हम थोड़ा सा चेंजेस ला देते हैं। उसके बाद आना है नीचे। नीचे आने के बाद यहाँ पे ध्यान दीजिए, यहाँ पे flat, house number, building, company, apartment. तो यहाँ पे फ्लैट नंबर अगर आपका है तो ठीक है, अगर आप बिल्डिंग में रहते हैं तो फ्लैट नंबर होगा ही। अगर आप बिल्डिंग नंबर यानी कि बिल्डिंग हाउस नंबर यानी कि घर का नंबर अगर आपका है, जैसे कि आप चौल वगैरह में रहते हैं तो आपको हाउस नंबर, आपको घर का नंबर डालना पड़ेगा। तो अगर आप फ्लैट में भी नहीं रहते हैं और बिल्डिंग में भी नहीं रहते हैं, सिर्फ आप ये गांव में रहते हैं, तो गांव में क्या सिर्फ गांव का एरिया का नाम लिख दीजिएगा तो भी चलेगा। तो चलिए हम यहाँ पे अपना फ्लैट नंबर डाल लेते हैं और यहाँ पे अपने बिल्डिंग का नाम डाल दीजिएगा। तो हमने अपने बिल्डिंग का नाम डाल लिया, आप भी अपना बिल्डिंग का नाम और रूम नंबर डाल लीजिएगा। अगर वहाँ पे आपके बिल्डिंग में विंग है, यानी कि जैसे कि ए विंग, बी विंग, तो यहाँ पे आप उसको डाल लेंगे। तो चलिए हम यहाँ पे ए विंग डाल लेंगे।
जिससे कि जो बंदा आएगा उसको पहुंचने में आसानी हो। और यहाँ पे एरिया और स्ट्रीट सेक्टर विलेज, अगर आपका गांव है तो गांव का नाम इसमें फिल करेंगे, अगर आपका कोई एरिया का नाम है वहाँ पे तो यहाँ पे एरिया का नाम हम फिल कर लेंगे। तो यहाँ पे शिवाजी नगर मेरे एरिया का नाम है, इसलिए हमने अपना शिवाजी नगर फिल कर लिया। अब यहाँ पे लैंडमार्क है जो कि एग्जाम्पल के लिए आपको बोला जाएगा, और यहाँ पे एग्जांपल नियर अपोलो हॉस्पिटल या किसके पास है, तो यहाँ पे अगर आप वहाँ पे मंदिर कोई फेमस है तो उस मंदिर का नाम डाल दीजिएगा, या फिर जो आपने एरिया का नाम यहाँ पे डाला है उसको भी आप यहाँ पे लैंडमार्क में आप डाल सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ पे डाल देंगे दरगाह रोड। अब यहाँ पे पिन कोड का ऑप्शन है, तो नीचे सिक्स डिजिट का पिन कोड आपको डालना है। तो चलिए अपना पिन कोड हम यहाँ पे डाल ले रहे हैं। जैसे हमने पिन कोड डाला उसके बाद यहाँ पे खुद ब खुद टाउन सिटी आपका ले लेगा कि आप किस स्टेट से हैं। तो यहाँ पे हमने महाराष्ट्र स्टेट से हमने महाराष्ट्र यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया। अब यहाँ पे मेक ये address आपका हमेशा डिलीवरी के लिए रहने देना चाहते हैं तो मेक का डिफ़ॉल्ट address में आपको क्लिक करना है। उसके नीचे एक ऑप्शन है ऐड address का, ऐड address में आपको क्लिक कर लेना है। जैसे आप ऐड address में क्लिक करेंगे आपका जो address है जैसे कि अभी हमने डाला है वो address वो यहाँ पे शो हो गया। जैसे कि आप देख रहे हैं रमेश कुमार और यहाँ पे पाँच सौ विंग ए विंग जैनब मंजिल जो भी हमने डाला है वो सारा डिटेल यहाँ पे शो हो रहा है, मोबाइल नंबर वगैरह भी। तो इस तरीके से आप इसको आप address को डाल सकते हैं या भर सकते हैं amazon एप्लीकेशन में। दोस्तों वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट।